हेलो टूदेंस आज हम लोग इंडिया साइज एंड लोकेशन की बाक एक्सरसाइज के questions डिसकस करेंगे शुरुवात करते हैं question नमबर वान से प्रिंड इस question के total five parts हैं और हर पार्ट के लिए हमें four options दी गई हैं हमें उन four options में से बताना है कि आफिर right option कौन सी है आईए स्टार्ट करते हैं पहले पार्ट से त्रॉपिक ओफ कैंसर ड़स नॉट पास थूप्शन्स है राजस्थान, औरिसा, छत्तिसकर और त्रिपुरा प्रेंज आप इंडिया के मैप में ध्यान से देखिए और ट्रॉपिक ओफ कैंसर को नोट इस देखिए आपको पता चलेगा कि इन चारों ओप्शन्स में से औरिसा ही वो स्टेट है जहां से ट्रॉपिक ओफ कैंसर पास नहीं करता इसलिए इस पार्ट का आंसर होगा ओप्शन B यानि की औरिसा सेकंड पार्ट है The easternmost longitude of India is Students, इसका आंसर तो आपको अच्छे से याद ही होगा इस पार्ट का राइट आंसर है ओप्शन A यानि की 97 degrees, 25 minutes east थर्ड पार्ट में हम लोगों से पूछा गया है की आखिर, उत्राखंट, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बिंगॉल, बिहार और सिक्किम किस country के साथ अपनी boundaries share कर रही है इसका जवाब देने के लिए आप इंडिया की map में पहले इन states को locate कर सकते है इससे आपको पता चलेगा कि Nepal ही वो country है जिसके साथ ये सभी states अपने frontiers share कर रही है इसलिए इस पार्ट का right answer है option C यानि की Nepal फोर्ट पार्ट में दोस्तों हमें बोला गया है कि अगर हम अपनी summer vacations में कावरती जाने का प्लान करते हैं तो हमें इंडिया की किस union territory में चाना होगा ये तो बहुती simple है अब इंडिया के map में पहले कावरती को locate कीजिए उससे आपको easily पता चल जाएगा कि आखिर ऐसी कौन सी इंडिया की union territory है जहां पर हमें चाना होगा इसलिए इस पार्ट का answer होगा लक्षवदी यानि की option B फिर बात आती है last part के बारे में My friend hails from a country which does not share its land boundary with India Options है भुटान, Tajikistan, Bangladesh और Nepal Students जब आप इन चारो options को इंडिया के map पर locate करेंगे तो आपको पता चलेगा कि Tajikistan ही एक ऐसा country है जो इंडिया के साथ अपनी land boundary share नहीं करता इसलिए इस पार्ट का answer होगा option B Friends better understanding के लिए आप इस question का written solution visit कर सकते हैं Thank you for watching I'm sure students, आपको यह वीडियो बहुत पसंदाया होगा तो इसी तरह से एक मज़डार तरीके से अपने हर कॉंसेट को क्लियर करने के लिए डाउनलोड कीजिये P.U.Stack app जहां आपके लिए और भी करी सारे options हैं जैसे कि आपके लिए sample papers हैं Backing size solutions, tip videos and much more So what are you waiting for? Download the app now आपके लिए आपके लिए